दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है, डेटा बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसलिए मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि आप अपने डेटा का बैकअप लेके रखा करो। वो आपकी ऑफिस की इंपॉर्टेंट फाइल्स हो सकती है, आपके इंपॉर्टेंट फोटोज़ हो सकते हैं, उन सभी का आप बैकअप लेके रखोगे तो इनकेस वो एक्सीडेंटली डिलीट होती है तो आपके पास बैकअप तो है, लेकिन अगर आपके पास बैकअप भी नहीं है और वो डिलीट हो चुकी है तो आप उन्हें रिकवर कर सकते हैं आसानी से एक सॉफ्टवेयर की मदद से, जो कि टेनोरशेयर की तरफ से 4DDiG software. जी हाँ दोस्तों, ये सॉफ्टवेयर की मदद से आप आसानी से डेटा रिकवर कर सकते हैं, फास्टली डेटा रिकवर कर सकते हैं। वो फाइल्स आपके पेन ड्राइव में से या हार्ड डिस्क में से या memory cards में से कहीं से भी अगर डिलीट हो गई रहेगी तो वो आप आसानी से रिकवर कर सकते हैं। तो अगर आप जानने में इंटरेस्टेड है इस सॉफ्टवेयर के बारे में तो वीडियो एंड तक देखिएगा, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा कैसे रिकवर होता है। मैं सतीश, complete technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. तो आपको करना है डेटा रिकवर, राइट? तो उसके लिए सबसे पहले आपको ये टेनोरशेयर की तरफ से जो सॉफ्टवेयर है 4DDiG ये डाउनलोड करना पड़ेगा। और इसे डाउनलोड के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, उसके ऊपर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आएगा जहाँ पे आपको Free download ऑप्शन दिखाई दे रहा है। मैं यहाँ पे इसे डाउनलोड कर लेता हूँ और इंस्टॉल करता हूँ। और इंस्टॉल करने के बाद किस तरह का इंटरफेस आएगा वो मैं आपको डायरेक्टली यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। तो यहाँ पे अब मैंने डाउनलोड इंस्टॉल करके रखा है, बहुत ही सिंपल प्रोसीजर है। जैसे आप डाउनलोड इंस्टॉल करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा जहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है डेटा recovery. Data recovery में इतने सारे ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, इसके बारे में मैं समझाऊंगा। यहाँ पे रिकवर फ्रॉम क्रैश कंप्यूटर, अगर आपका कंप्यूटर क्रैश है तो वहाँ से आप डेटा रिकवर कर सकते हैं। रिपेयर अनओपनेबल फोटोज़, मतलब कोई फोटोज़ ओपन नहीं हो रहे तो उन्हें भी आप यहाँ पे रिपेयर कर सकते हैं। और रिपेयर अनप्लेबल वीडियोज़, आपके कोई वीडियोज़ प्ले नहीं हो रहे तो ये भी काम आप यहाँ पे कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर की मदद से अनप्लेबल वीडियोज़ को रिपेयर कर सकते हैं। तो ये आपको मैंने बता दिया, लेफ्ट साइड का पैनल हमने देख लिया। अब राइट साइड में देखेंगे यहाँ पे आपको कहाँ से रिकवर करना है भाई, लोकल ड्राइव्स में से, मतलब C drive, D drive, E drive, F drive या फिर जी ड्राइव। ये आपके हार्ड डिस्क या जो भी एस एस डी कनेक्टेड है, जैसा मेरा ये एस एस डी कनेक्टेड है तो एस एस डी से मैं रिकवर करना चाहता हूँ तो ये सिलेक्ट करूँगा। ये एच डी डी है, H D D, H D D drive, तो जो ड्राइव में से मैं रिकवर करना चाहता हूँ उसे मैं सिलेक्ट करूँगा। या फिर मैंने एक पेन ड्राइव लगा के रखा है जिससे मैं रिकवर करना चाहता हूँ कुछ फोटोज़ वगैरह, तो यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा। यहाँ पे नीचे कुछ कॉमन लोकेशन भी दिए भाई, desktop, recycle bin, select folder, या फिर आप नेटवर्क अटैच स्टोरेज से भी डेटा रिकवर कर सकते हैं, ये भी ऑप्शंस इन्होंने दिया है, राइट। तो अभी फिलहाल मैं रिकवर करना चाहता हूँ पेन ड्राइव में से, तो यहाँ पे मैं पेन ड्राइव में से कुछ फोटोज रिकवर करके आपको दिखाऊंगा। सपोज एग्जांपल ले लो, यहाँ पे मैं मेरा फाइल एक्सप्लोरर ओपन कर रहा हूँ, यानी कि दिस पीसी पे डबल क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे मैंने एक पेन ड्राइव कनेक्टेड किया है। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है USB drive, इसे मैं ओपन करता हूँ और इसके अंदर की जो फाइल्स है इन्हें मैं परमानेंटली डिलीट कर रहा हूँ। अब परमानेंटली डिलीट कैसे करते हैं, कीबोर्ड पे शिफ्ट डिलीट बटन अगर आप प्रेस करते हो तो यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है, are you sure you want to delete this 11 items permanently? Yes I am sure, because मैं इसे रिस्टोर कर सकता हूँ। अब मैंने यहाँ से इसे डिलीट कर दी है, ये पेन ड्राइव में ये फाइल्स नहीं है और ये रिसाइकल बिन में भी फाइल नहीं आएगी क्योंकि इसे मैंने नॉर्मल डिलीट नहीं किया है, इसे परमानेंट डिलीट किया है। तो मैं यहाँ पे रिसाइकल बिन ओपन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ यहाँ पे ये फाइल्स नहीं है। तो अब रिसाइकल बिन से रिस्टोर होना मुश्किल है, तो इसके लिए क्या करना है, फिलहाल हम भी ड्राइव में से डेटा रिट्राइव करेंगे। तो मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद वो पूछ रहे हैं कि भाई इस पर्टिकुलर पेन ड्राइव में से आप क्या रिकवर करना चाहते हैं। आपके सामने एक पॉपअप आ रहा है, आप फोटोज़ रिकवर करना चाहते हैं, video, document, audio, others and system file. फिलहाल मैं फोटोज़ पे ही चेक रखूँगा और बाकी सारे अनचेक कर दूंगा। तो ये मैंने ऑडियो, ऑदर्स सब कुछ अनचेक कर दिया क्योंकि इसमें खाली मेरे फोटोज़ ही मुझे रिकवर करने हैं। तो मैंने फ़ोटो को यहाँ पे चेक रखा है और उसके बाद स्कैन ओनली फ़ोटो। तो उसके बाद यहाँ पे आ रही है स्क्रीन स्कैनिंग की और ये स्कैन कर रहा है वो पर्टिकुलर ड्राइव को। 15% यहाँ पे स्कैन हो गया, फास्ट स्कैन हो रहा है। तो यहाँ पे स्कैन कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे 25 फाइल्स उसे मिली है। अंडरस्टूड, लेट्स फाइंड आउट कि कौन सी फाइल उसे मिली है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डिलीटेड फाइल्स नाम का एक फोल्डर आ चुका है, फाइल नेम नॉट फाउंड नाम से एक फोल्डर आ चुका है, मतलब उसने कुछ एक्स्ट्रा फाइल्स भी यहाँ पे फाइंड आउट की है। तो आप यहाँ पे एक्सपांड कर सकते हैं इसे, डिलीटेड फाइल्स को यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सारी डिलीटेड फाइल दिखाई देगी। अब मैं सबको सिलेक्ट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे रिकवर बटन पे क्लिक करूँगा। जो मेरे इमेजेस थे अभी मैंने डिलीट की थी वो सारे के सारे थंबनेल्स यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। तो टोटल यहाँ पे 12 इमेजेस आपको दिखाई दे रही है जो मैंने सिलेक्ट की है और मैं इसे रिकवर करता हूँ। रिकवर करने के बाद वो पूछ रहा है कि भाई आपको रखना कहाँ पे, तो मैं इसे पेन ड्राइव में रिकवर करना चाहता हूँ या कहीं और ड्राइव पे आप रिकवर करना चाहते हैं। मैं डेस्कटॉप पे करता हूँ इसे रिकवर। यहाँ पे मैं इसे डेस्कटॉप सेलेक्ट कर लेता हूँ और डेस्कटॉप पे यहाँ पे एक न्यू फोल्डर तैयार कर लेता हूँ। माई I am P files नाम से एक मैंने फोल्डर यहाँ पे बना दिया है। इस फोल्डर के अंदर हमारी सारी फाइल यहाँ पे रिकवर हो जाएगी। तो रिकवर करते समय एक पॉपअप भी आ रहा है, do you want to repair corrupted files while recovering, this will take more time to recover, you can repair it after recovery, right. फिलहाल तो मैं इसे रिपेयर नहीं करूंगा, बस यहाँ पे मैं रिकवर करूंगा। रिकवर ओनली पे मैं क्लिक करूंगा क्योंकि वो टाइम लेगा। और व्यू रिकवर्ड यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा। देखते हैं हमारे इस फोल्डर में, ये देखिए डेस्कटॉप पे आई एम पी फाइल्स में एक फोल्डर बन के आ चुका है डिलीटेड फाइल्स में। ओहो, यहाँ पे जो मैंने शिफ्ट डिलीट की थी, परमानेंट डिलीट की थी, वो सारी इमेजेस यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है। टोटल 12 बैनर्स थे, 12 इमेजेस है। तो टोटल यहाँ पे 25 फाइल्स लगभग रिकवर हो चुकी है, जिसमें और भी जिसके फाइल के नाम नहीं मिले वो भी फाइल्स आपको यहाँ पे कुछ मिल रही है। जो पुरानी फाइल पेन ड्राइव के अंदर थी वो भी रिकवर उसने की है, तो उनकी मुझे ज़रूरत नहीं है, लेकिन मुझे जिसकी ज़रूरत थी वो यहाँ पे फ़िलहाल रिकवर हो चुका है। तो इस तरह से आप परमानेंटली डिलीटेड फाइल को रिकवर कर सकते हैं दोस्तों। तो इस तरह से आप डिलीटेड फाइल को आसानी से रिकवर कर सकते हैं Tenorshare 4DDiG software की मदद से। तो ये एक बेस्ट सॉफ्टवेयर मुझे लगा कि रिकवरी आसानी से आप कर सकते हैं डिलीटेड फाइल के। वो फोटोज़ हो सकते हैं, वो आपकी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट फाइल हो सकती है, वो आपकी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हो सकते हैं, आप उन्हें रिकवर आसानी से कर सकते हैं। तो डेफिनेटली आपको डिस्क्रिप्शन में जाकर ये लिंक चेकआउट करना चाहिए सॉफ्टवेयर का, मैंने लिंक दिया है जहाँ से आप इस सॉफ्टवेयर को एक्सेस कर सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। सो, कैसा लगा दोस्तों ये 4DDiG software? Definitely आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। साथ ही में डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दी है इसकी, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो अभी डाउनलोड करके चेक कीजिएगा इस सॉफ्टवेयर को अभी के अभी। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.